नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप सभी? मुझे उम्मीद है आप जहां भी हैं वहां पर स्वस्थ होंगे, खूब सारे मज़े कर रहे होंगे, बेहतरीन होंगे। आज हम बात करने वाले हैं हिंदी व्याकरण की जो श्रृंखला हमने शुरू की है, इसके अंतर्गत आने वाले अध्याय दस की, जिसका शीर्षक है विशेषण यानी एडजेक्टिव। मुझे उम्मीद है आपने पिछले वीडियोस देख लिए होंगे जो अलग-अलग महत्वपूर्ण अध्यायों पर बनाए गए हैं। आज के इस वीडियो में हम विशेषण के बारे में सब कुछ जानेंगे, एक एक करके विशेषण के हर प्रकार को समझने का प्रयास करेंगे। और हमने इस वीडियो में जो इस पीडीएफ का उपयोग कर रहे हैं, इसमें हमने अलग-अलग तरह के बहुत सारे उदाहरण डाले हैं, जिससे कि आपको हर प्रकार को समझने में आसानी हो विशेषण के। ये वीडियो देखने के बाद में आप निसंदेह इस बात को कहेंगे निश्चित रूप से कि विशेषण के बारे में अब ऐसा कुछ नहीं बचा जो आप नहीं जानते। ठीक है, आप विद्यार्थी हैं, जिस भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, अगर हिंदी व्याकरण उसका एक अहम हिस्सा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण सिद्ध होने वाला है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को, और सबसे पहले हम कुछ उदाहरणों को देखते हैं। ये आठ अलग-अलग प्रकार के उदाहरण हैं, आठ अलग-अलग विशेषणों के बारे में हमें परिचय कराते हैं। सबसे पहले लिखा है, निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए और समझिए। अब ठीक है, सबसे पहला वाक्य है, बाग में सुंदर फूल खिले हैं। अब यहाँ पर इस वाक्य में मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा ध्यान दें। बाग में फूल खिले हैं, ऐसा वाक्य भी हो सकता था, लेकिन हमने यहाँ पर यह बताया है बाग में सुंदर फूल खिले हैं। सुंदर शब्द का प्रयोग करके, इस पद का उपयोग करके हमने यहाँ पर यह सिद्ध कर दिया है कि जो फूल है उनकी अपनी एक विशेषता है, अपना एक गुण है। फूल तो वो हैं ही, लेकिन कैसे हैं? सुंदर है। तो सुंदर शब्द जो है वो फूलों की क्या बता रहे हैं? विशेषता को बता रहे हैं, प्रकट कर रहे हैं। ठीक है, इसके बाद में दूसरा वाक्य है, मैं आठवीं कक्षा का छात्र हूँ। यहाँ पर भी पिछले वाक्य की तरह सामान्य वाक्य ऐसा भी हो सकता था कि मैं एक छात्र हूँ, लेकिन यहाँ पर हमने विशेष तौर पर यह बताया है कि मैं छात्र तो हूँ लेकिन आठवीं कक्षा का छात्र हूँ। इससे बात और अधिक स्पष्ट हो जाती है। विशेषता वाली बात है कि छात्र तो है लेकिन आठवीं कक्षा का है। इसके बाद में तीसरा जो वाक्य है उसको थोड़ा ध्यान से देखिए। लिखा है, राकेश तिवारी हमारे नए अध्यापक हैं। अब यहाँ पे ये बताया है कि जो राकेश तिवारी हैं वो अध्यापक तो हैं ही, लेकिन कैसे अध्यापक हैं? नए अध्यापक हैं। तो यहाँ पे बात और स्पष्ट हो गई। विशेषण जो है वो क्या हो सकता है आप समझ गए। इसके बाद में चौथे स्थान पर वाक्य दिया है, दो कुत्ते लड़ रहे हैं। यहाँ पर संख्या बताई गई है, ठीक है ना, दो। इसके बाद में पांचवा वाक्य है, यह ऊंचा भवन मेरा विद्यालय है। यहाँ पर एक भवन की बात की गई है जो विद्यालय है मेरा, लेकिन वो भवन कैसा है, ऊंचा है। ये ऊंचा जो शब्द है, जो पद है, ये विशेषता प्रकट कर रहा है उस भवन की जो मेरा विद्यालय है। फिर छठे स्थान पर एक वाक्य दिया है, अमित दयालु बालक है। अमित बालक तो है, लेकिन कैसा है, दयालु बालक है, है ना। इसके बाद में सातवां वाक्य है, बाजार से थोड़ी चीनी लेकर आओ। यानी बाजार से चीनी तो लानी ही है, लेकिन थोड़ी लानी है, तो जो थोड़ी है वो यहाँ पर विशेषण है। आठवां वाक्य है, गिलास में कम दूध बचा है। यानी गिलास में जो दूध बचा है वो कैसा है, कम है। क्वांटिटी उसकी विशेषता जो है यहाँ पे बन गई। तो अब ये जो वाक्य हमने देखे, इससे एक बात स्पष्ट हो जाती है। वो बात कौन सी है कि जितने भी शब्द यहाँ पे रंगीन दिए हुए हैं, ये सब सारे के सारे जो शब्द हैं, इनका प्रयोग हमने संज्ञा से पहले किया है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, कोई ना कोई संज्ञा के पहले इन शब्दों का प्रयोग किया है। जैसे मैं यहाँ पे इनको अलग रंग से थोड़ा हाईलाइट करता हूँ आपके सामने ताकि आप समझ पाएँ। सुंदर फूल, नए अध्यापक, ऊंचा भवन, थोड़ी चीनी, आठवीं कक्षा, दो कुत्ते, दयालु बालक, कम दूध। तो ये जो दूध है, बालक हैं, कुत्ते हैं, कक्षा है, फूल, अध्यापक, भवन, चीनी, ये सब क्या है? ये सब संज्ञा है और संज्ञा के ठीक पहले हमने रंगीन शब्दों का प्रयोग किया है। ये रंगीन शब्द और कुछ नहीं है बल्कि जो शब्द हैं जैसे सुंदर, आठवीं, नए, दो, ऊंचा, दयालु, थोड़ी, कम, ये सब के सब विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, ये सब की सब संज्ञाओं की विशेषता बता रहे हैं जिनके पहले इन शब्दों का प्रयोग किया गया है। अब अगर कोई आपसे पूछे कि ठीक है, उदाहरण से तो आपने समझा दिया कि विशेषण क्या है, क्या आप इसकी परिभाषा दे सकते हैं? तो आप कहेंगे बिल्कुल दे सकते हैं। तो फिर आपसे पूछा जाएगा कि बताइए, दीजिए इसकी परिभाषा। तो आप क्या परिभाषा देंगे? जो यहाँ स्क्रीन पर लिखी है, आपको ऐसे ही देना है कि संज्ञा और सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जैसे सुंदर घर, लाल सेब, कुछ सैनिक, बड़ा मैदान, ठंडी कुल्फी आदि। इससे स्पष्ट हो जाता है कि विशेषण क्या है। अब एक यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात है वो क्या है कि विशेषण शब्द जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बता रहे हैं वो विशेष्य कहलाते हैं।
ध्यान से समझिएगा मैंने क्या कहा। मैंने आपको विशेष्य के बारे में बताया है कि विशेष्य क्या होते हैं। विशेषण शब्द जो है, जिनको अभी हमने समझा, वो जिस भी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बता रहे हैं वो विशेष कहलाते हैं। जैसे उदाहरण से और स्पष्ट हो जाएगा। लिखा है, सोनम काली जींस लाई। जींस की पैंट की बात हो रही है, ठीक। तो सोनम क्या लेके आई है? काली जींस लाई है। अब मुझे थोड़ा यहाँ पर यह बताइए कि संज्ञा कौन सी है जिसके पहले हमने विशेषण का काली का प्रयोग किया है? वो है जींस, है ना। और जो विशेषण है वो क्या है? काली। तो काली यहाँ पे जो है विशेषण हो गया, और काली ये जो रंग है जिसका प्रयोग हमने जिस संज्ञा के संदर्भ में किया है, जिस संज्ञा के पहले किया है, उस संज्ञा को या सर्वनाम अगर आता तो उसे हम क्या कहते हैं यहाँ पे? विशेष्य कहते हैं। तो विशेष्य क्या होते हैं और विशेषण क्या होता है, थोड़ा स्पष्ट हो गया। एक और वाक्य से समझें। लिखा है, वह आठवीं कक्षा में पढ़ता है। अब यहाँ पे आठवीं जो है विशेषण तो होगा ही, और कक्षा जो है जिसके संबंध में विशेषण का प्रयोग किया गया है वो शब्द जो, वो पद जो है विशेष्य कहलाएगा। एक और वाक्य है, मामा जी मीठे आम लाए हैं। अब यहाँ पे जो मीठा है या मीठे हैं वो विशेषण है, और आम जो है जिनकी विशेषता बताई गई है वो संज्ञा या सर्वनाम कह लीजिए, वो क्या है? विशेष्य है। एक शेर गुफा में सो रहा है। सो रहा है कौन? शेर। विशेष्य हो जाएगा जब जब उसके सामने प्रयोग करेंगे विशेषण एक। एक शेर गुफा में सो रहा है। बात स्पष्ट है। मुझे उम्मीद है आपको विशेषण क्या होते हैं, विशेष्य क्या होते हैं, विशेषण की क्या परिभाषा है, कैसे अलग-अलग उसके उदाहरण हम दे सकते हैं, ये सब कुछ बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब जब हमने विशेषण के बारे में इतना जान लिया है तो चलिए विशेषण के प्रकारों पर भी चर्चा करते हैं। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं विशेषण के भेद की। एक हाथ से उंगलियों पर गिना जा सकता है कि विशेषण के चार भेद हैं। एक हाथ में चार उंगली होती है तो बस चार भेद विशेषण के हैं। यहाँ पे पहला जो विशेषण का भेद है, हमेशा ध्यान रखिएगा, वो है गुणवाचक विशेषण, यानी ऐसा विशेषण जो विशेष्य के बारे में जिसके लिए प्रयोग किया जा रहा है उसके गुण को प्रकट करता है। दूसरा है संख्यावाचक विशेषण, जैसे एक शेर गुफा में सो रहा है, एक क्या है? संख्या ही तो है। दो कुत्ते लड़ रहे हैं, दो क्या है? संख्या ही तो है। परिमाणवाचक विशेषण, जहां पे परिमाण की बात की जाती है। परिमाण क्या होता है? देखिए मैं आपको बताता हूं। एक होता है परिणाम यानी रिजल्ट, और एक है परिमाण। परिमाण का मतलब होता है कोई भी संख्या, सरल भाषा में समझिए, परिमाण का मतलब है संख्या। अंग्रेजी भाषा में इसे मैग्नीट्यूड कहा जाता है। तो जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि अभी समय कितना हो रहा है या शक्कर कितने किलो है, या आपका वज़न यानी आपका भार कितना है, ये सभी, या टेबल की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है आपके स्टडी टेबल की, तो इन सब के लिए आपको कोई ना कोई आंकड़े बताने पड़ेंगे, संख्या बतानी पड़ेगी, तो इसे ही हम परिमाण कहते हैं। तो परिमाणवाचक विशेषण एक होता है संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण, जिसमें सर्वनाम का प्रयोग किया जाए, संकेत मिलता है। इन सबको आप निश्चित रहिए, एक एक करके विस्तार से समझेंगे अभी हम, है ना। तो सबसे पहला कौन सा विशेषण हमने देखा है चार में? गुणवाचक विशेषण। तो चलिए इस पर थोड़ी चर्चा करते हैं, समझते हैं कि आखिर ये गुणवाचक विशेषण क्या है एग्जैक्टली। तो समझिएगा कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम के गुण के बारे में हमें बताता है, दोष के बारे में बताता है, रंग के बारे में बताता है या आकार के बारे में बताता है। चार चीज़ें ध्यान रखेंगे, गुण, दोष, रंग और आकार। इनके बारे में जब भी हमें कोई शब्द संज्ञा या सर्वनाम का बोध कराएगा तो उसे ही हम कहेंगे गुणवाचक विशेषण। तो गुण, दोष, रंग, आकार, इन सब पर एक एक उदाहरण देख लेते हैं। जैसे लिखा है, मोहित समझदार छात्र है। तो यहाँ पे जो समझदार है वो क्या है? अमन पश्चिमी दिल्ली में रहता है। ये पश्चिमी क्या है? मेरे देश का नाम भारत है, इसका पुराना नाम आर्यावर्त था। ये सब क्या है? इसमें जो हाईलाइटेड शब्द हैं। राहुल ने बुरे मित्रों का साथ छोड़ दिया है, मीठा आम सभी को अच्छा लगता है। अब इन वाक्यों में ध्यान देंगे तो समझ में आएगा कि समझदार, पश्चिमी, पुराना, बुरे, मीठा, ये सब के सब विशेषण शब्द हैं। इन शब्दों से छात्र, दिल्ली, भारत, आर्यावर्त, राजेश और आम के बारे में क्या पता चलता है? गुण, दिशा, रंग और दोष का पता चलता है। तो ये सब की सब क्या है? गुणवाचक विशेषण है। ठीक है, अब आप ध्यान से देखिएगा, हमने यहाँ पर क्या पता किया है? वो कहा है पश्चिमी दिल्ली में अमन रहता है। तो पश्चिमी ये क्या है? दिशा का ज्ञान हमें यहाँ से मिल रहा है, है ना। आ, इसके बाद में यहाँ पे बताया है कि मीठा आम सभी को अच्छा लगता है। तो मीठा क्या है? गुण है, विशेषता है। तो ये सब कुछ जो है गुणवाचक विशेषण में आएगा। अब यहाँ पे ये बताया है कि गुणवाचक विशेषण किसी संज्ञा या सर्वनाम की निम्नलिखित विशेषताओं को यहाँ पे हमें बता रहे हैं। कौन कौन सी है थोड़ा ध्यान दीजिएगा। इनसे क्या होगा ना, इनको पढ़ने के बाद, इतने उदाहरणों को पढ़ने के बाद, वैरायटी देखने के बाद में आप झट से पहचान लेंगे कि यह गुणवाचक है या नहीं है। अगर विशेषता बात करें सबसे पहले गुण और दोष की, तो ध्यान रखिएगा, जैसे कि बुद्धिमान, आलसी, परिश्रमी, अच्छा, बुरा, सुंदर, मूर्ख, दयालु, क्रूर, ये सब की सब जो है ना, ये उदाहरण है किस चीज़ के?
गुणवाचक विशेषण के। जैसे अगर हम बुद्धिमान शब्द को ही ले लें तो आप कहेंगे कि रोहन एक बुद्धिमान छात्र है, है ना। इसके बाद में आप कहेंगे कि मोहित एक आलसी विद्यार्थी है। यहाँ पे आप कह सकते हैं कि शुभम एक परिश्रमी पुरुष है। इसके बाद आप कह सकते हैं कि मुझे आम बहुत अच्छा लगा, मुझे उसका व्यवहार बुरा लगा, है ना। परिणीता एक सुंदर बच्ची है। इसके बाद में आप कह सकते हैं कि आ, मेरा दोस्त बड़ा मूर्ख है। आप कह सकते हैं कि मेरे मित्र में दयालुता का गुण है, मेरा मित्र बड़ा दयालु है, या वह व्यक्ति बहुत क्रूर है। इस तरह से आप कह सकते हैं। यहाँ पे रूप रंग की बात हो तो आप कहेंगे कि आ, गोरा, है ना। इसके बाद में सांवला, मैला, सफ़ेद, काला, पीला, नीला, हरा, ये सब क्या है, रंग है। रूप की बात भी हो सकती है। इसके बाद में आकार प्रकार की बात करें तो आकार प्रकार की बात में लंबा, छोटा, गोल, चौरस, ये सब क्या है, आकार है, है ना। भाई आ, मेरे घर से मेरे स्कूल का रास्ता बहुत लंबा है, तो आप यहाँ पे आकार प्रकार की बात कर रहे हैं। ये सब की सब गुणवाचक विशेषण की श्रेणी में आएंगे, निश्चिंत रहिए। इसके बाद में जैसे स्वाद और गंध की बात होती है, है ना, तो स्वाद और गंध में जैसे कि खट्टा, नींबू का अचार बहुत खट्टा है। मीठा, है ना, मुझे मीठा खाना बहुत पसंद है। तीखा, कल का खाना बहुत तीखा था। फीका, मेरे मामा जी को फीका खाना बहुत पसंद है। बदबूदार, वह रास्ता बहुत बदबूदार है। सुगंधित, उस बगीचे में बहुत सुगंधित फूल लगे हैं। इस तरह से, ठीक है। इसके बाद में जैसे दशा और अवस्था के बारे में जो हमारा परिचय कराएं, जैसे कि बूढ़ा, जवान, रोगी, स्वस्थ, दुर्बल, ताकतवर, ये सब क्या है, दशा और अवस्था के बारे में बता रहे हैं। इसके अलावा अगर आगे बात करें तो स्थान, देश या काल की बात हो, जैसे ग्रामीण, मेरा क्षेत्र ग्रामीण क्षेत्र है। शहरी, मुझे शहरी जीवन पसंद है। जापानी, मेरी टोपी जापानी है। भारतीय, हम भारतीय नागरिक हैं। पिछला, क्या आपने पिछला वीडियो देखा? प्राचीन, है ना, वह इमारत बहुत प्राचीन है। आगामी, आगामी दिनों में हम इसी श्रृंखला पर और वीडियोस लाएंगे। इस तरह से स्पर्श ध्वनि, कठोर, चिकना, मुलायम, कोमल, खुरदुरा, मधुर, मधुर, कर्कश, कर्कश, कौवे की ध्वनि बहुत कर्कश है, कोयल की ध्वनि बहुत मधुर है, मंद, तीव्र, ये सब के सब विशेषण जो हैं ये गुणवाचक विशेषण की श्रेणी में आएंगे। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको बात समझ में आ गई होगी कि गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत कौन-कौन सी चीज़ें आ सकती हैं।
इसके बाद में अब बात करेंगे संख्यावाचक विशेषण की। संख्यावाचक विशेषण में क्या-क्या देखना है हमें, ध्यान दीजिएगा। जैसे जिस शब्द से ना संज्ञा या सर्वनाम की संख्या का बोध होता है, हमें संख्या का पता चलता है, उसे हम संख्यावाचक विशेषण कहेंगे। जैसे दो लड़के छत पर बैठे हैं, दो औरतें काम कर रही हैं, रमेश की दो पुत्रियां हैं, कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे हैं, इस गली का पांचवा मकान मेरा है, एक लड़का भाग रहा है। अब आप देख रहे हैं कि इन सभी शब्दों में, इन सभी शब्दों में दो है ना, कुछ, पांचवा, एक, इन सब संख्यावाचक शब्दों का प्रयोग किया गया है। यही जो है संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। अब ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक, एक कुछ वाक्यों में तो एकदम स्पष्ट बता दिया कितनी संख्या है, लेकिन कुछ वाक्यों में कुछ शब्द का प्रयोग किया है। जैसे इस वाक्य में लिखा है कुछ बच्चे कक्षा में शोर मचा रहे हैं, तो यहाँ पे संख्या निश्चित नहीं हो पा रही है ना। तो इसके दो प्रकार हो गए यहीं पे, कौन-कौन से, एक वो जो निश्चित संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत आएंगे और दूसरे अनिश्चित। अब देखिए निश्चित संख्यावाचक विशेषण क्या होता है, जिन विशेषणों से विशेष्य की निश्चित संख्या का बोध हो उसे निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे पेड़ पर दो बंदर बैठे हैं, निश्चित बात हो गई कि दो बंदर बैठे हैं। राम अब दुगुना काम कर रहा है, यानी पहले जितना किया उससे दो गुना अधिक, डबल। मेरे घर में पांच कमरे हैं, चार गिलास पानी लाओ। ये सब क्या है? ये सब निश्चित संख्यावाचक विशेषण के ही तो उदाहरण हैं। अब एक चीज़ और समझिएगा कि निश्चित संख्यावाचक विशेषण जो है वो ये सब होते हैं। जैसे कुछ होते हैं गणनावाचक, जिनकी हम गणना कर सकते हैं, जैसे एक, दो, तीन, सात, दस, बीस, आधा, पौन, चौथाई। ये सब क्या है? गणनावाचक, जो हमें गणना से परिचय करवाते हैं। ठीक है, देखिए एक में और पहले में अंतर होता है ना, वैसे ही थोड़ा ध्यान से समझिएगा। फिर होते हैं जो आवृत्ति की बात करते हैं। आवृत्ति मतलब जिनमें ना गुना लगाना पड़ता है, जैसे दुगुना, तिगुना, चौगुना, आठ गुना, दस गुना, तो ये सब जो है आवृत्तिवाचक कहलाते हैं। सोच के देखिए, मैंने आपसे कहा कि रमेश के पास मेरे पास जितने पैसे हैं उससे पाँच अधिक हैं, यानी पाँच रुपये ज़्यादा हैं। लेकिन अगर मैं कह रहा हूँ पाँच गुना है तो इसका मतलब तो बहुत हो जाएगा। जैसे मेरे पास में अगर दस रुपये हैं और उसके पास में पाँच अधिक हैं तो इसका मतलब कि पंद्रह हो जाएगा। लेकिन अगर पाँच गुना है तो दस पंजे पचास, यानी टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, है ना। तो गुना में यानी आवृत्ति में और गणना में क्या फ़र्क है आप समझ गए। दूसरा है, फिर इसके बाद तीसरा है क्रमवाचक। क्रमवाचक में क्या होता है? क्रमवाचक में मैं आपको बताऊं कि संख्याओं का ना एक क्रम बन जाता है, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ये क्रम हो गया। एक, दो, तीन, ये संख्या हो गई, गणना हो गई, है ना। तो गणनावाचक में और क्रमवाचक में क्या फ़र्क है ये आप समझ गए ना, बिल्कुल समझ गए होंगे।
गणनावाचक विशेषणों में जब संख्याओं का क्रम बनता है तब वे क्रमवाचक विशेषण कहलाते हैं, जैसे पहला, दूसरा, तीसरा आदि। हिंदी में तिथियों के नाम जैसे द्वितीया, तृतीया, पंचमी भी इसी श्रेणी में आएंगे, स्वाभाविक सी बात है ये तो। इसके बाद है समुदायवाचक। इसमें क्या होता है? पूर्ण संख्या के समूह कह लीजिए, हमें समुदाय का बोध कराते हैं। इसी विशेषण को हम समुदायवाचक कहते हैं। उदाहरणों से आप समझ लेंगे, जैसे कि दोनों, तीनों, पांचों, ये क्या है? ग्रुप की बात हो रही है, समूह की बात हो रही है। पांचों ने मिलकर काम निपटाया, तो पांचों, ये क्या है? ग्रुप है। प्रत्येक वाचक, प्रत्येक ऐसे भी होते हैं। प्रत्येक का मतलब क्या होता है? जैसे कि हर एक की बात हो रही है, है ना, प्रत्येक की बात हो रही है, तो ये जो है प्रत्येक वाचक कहलाएंगे। जैसे कई व्यक्तियों समूह में से जब हर एक का बोध कराया जाता हो ना कि हर एक व्यक्ति के लिए ये ज़रूरी है कि वो इन नियमों का पालन करे, है ना, प्रत्येक वाचक संज्ञा संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे प्रत्येक, हर एक, दो दो, ढाई ढाई, इस तरह से। ठीक, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं निश्चित के बाद में अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। आप जानते हैं कि ये निश्चित और अनिश्चित जो है ये हम संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत दो भेद देख रहे हैं। अब अनिश्चित में अगर बात करेंगे तो जिस विशेषण शब्द से संख्या का बोध होता है, हमें संख्या की जानकारी मिलती है, पता चलता है संख्या का, लेकिन निश्चित संख्या का बोध नहीं होता कि आखिर कितनी संख्या की, कौन सी संख्या की बात की जा रही है, उसे ही हम अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे कुछ फल ले आओ, उसे कुछ रुपए दे दो, उपवन में कुछ फूल खिलें, सभी लड़के बाहर आ जाओ। ये जो कुछ और सभी शब्द यहाँ पर प्रयोग में लाए गए हैं इन वाक्यों में, ये सब की सभी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं। अब हमने संख्यावाचक विशेषण को भी समझ लिया, गुणवाचक को भी समझ लिया, उसके भेद भी देख लिए। अब बात करते हैं परिमाणवाचक विशेषण की। मैंने आपको बताया था ना परिमाण का मतलब क्या होता है। परिमाण का मतलब होता है क्या? कुछ आंकड़े जो कि जुड़े हुए होते हैं, किसके साथ में? संज्ञा अथवा सर्वनाम के साथ में। आप कुछ माप रहे हैं, कुछ तौल रहे हैं, ऐसी जगहों पर ख़ास तौर पर हम परिमाण का प्रयोग करते हैं। जैसे जिस विशेषण शब्द से किसी वस्तु की मात्रा, नाप या तौल का बोध हो, उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे पिताजी एक किलो मिठाई लाए। अब मिठाई तो है लेकिन कितनी है? एक किलो है। नेहा ने तीन मीटर कपड़े खरीदे। कपड़े तो खरीदे लेकिन कितने? तीन मीटर। ठीक है। इसके बाद है दो पेन दे दो। पेन तो देना है लेकिन कितने? दो। दुकानदार ने दस मीटर कपड़ा बेचा। कितने मीटर कपड़ा बेचा? दस मीटर। तो ये सब क्या है? ये सब जो संख्याएं अभी हमने यहाँ पर देखी हैं, किसी न किसी नाप को, किसी न किसी भार को, तौल को बता रही हैं, मात्रा को बता रही हैं। तो इनमें जो एक किलो है, तीन मीटर है, दो पेन है, दस मीटर है, ये सब क्या है? ये सब के सब विशेषण शब्द हैं जो मात्रा या परिमाण का बोध हमें करा रहे हैं। ये परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। ठीक है, मुझे उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। इसके बाद में देखिए, अब परिमाणवाचक विशेषण जो हमने देखा है, इसके भी दो भेद हैं। ठीक है, वो दो भेदों को समझ लेते हैं। पहला भेद है निश्चित परिमाणवाचक, जिसमें निश्चित बात हो रही है, और दूसरा है अनिश्चित परिमाणवाचक। दोनों कैसे हो सकते हैं समझिए। सबसे पहले बात करते हैं निश्चित परिमाणवाचक विशेषण की। इनमें हमें बताया है कि जिन विशेषण शब्दों से किसी वस्तु की निश्चित मात्रा या नाप तौल का बोध होता है, एकदम निश्चित तौर पर बता दिया है, कोई कंफ्यूजन नहीं बचा है, कोई संभावना नहीं बची है, तो वे निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाएंगे। जैसे प्रणव ने चार मीटर कपड़ा खरीदा, मोहन डेढ़ लीटर दूध लाया, दो किलो चीनी लाओ, माताजी पाँच किलो आटा खरीद कर लाई। अब इन वाक्यों में जो शब्द प्रयोग में लाए गए हैं, जैसे चार मीटर तय है, निश्चित है, डेढ़ लीटर, दो किलो, पाँच किलो, ये घट बढ़ नहीं जाएंगे अब अपने आप, है ना। तो ये जो है ये क्या कहलाएंगे? निश्चित परिमाणवाचक, जिनसे निश्चित माप का पता चल रहा है, निश्चित मात्रा का पता चल रहा है, निश्चित तौल का पता चल रहा है, निश्चित परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आएंगे। वहीं पर अगर हम बात करें अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण की, तो वो क्या होंगे? जिन विशेषण शब्दों से किसी वस्तु की मात्रा या नाप तौल का निश्चित बोध नहीं होता, वो अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। आप सोचेंगे कि क्या ऐसा भी हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। देखिए, पिताजी कुछ दूध लाए, दूध तो लाए हैं लेकिन कुछ, यानी क्वांटिटी निश्चित नहीं है अभी। माँ ने थोड़े चावल पकाए, चावल तो पकाए लेकिन क्वांटिटी नहीं है, आधा किलो पकाए हैं, दो सौ ग्राम पकाए हैं, लिखा है थोड़े, है ना। वैसे ही लिखा है घर में ज़्यादा अनाज रखा है, अनाज तो रखा है लेकिन कितने किलो, कितने टन, कितने क्विंटल रखा है ये नहीं बताया, ऐसा बताया है ज़्यादा रखा है। ठीक, तो यहाँ पे परिमाण का पता तो चल रहा है लेकिन निश्चित तौर पे नहीं चल पा रहा। तो ये जो है यहाँ पे ज़्यादा अनाज, थोड़े चावल, कुछ दूध, ये सब क्या कहलाएंगे? मैं हाईलाइट कर देता हूँ, थोड़े चावल, कुछ दूध, ज़्यादा अनाज, ये सब की सब जो है कहलाएंगे क्या? अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। अब हमने परिमाणवाचक विशेषण को भी समझ लिया है। अब बात करते हैं चौथे भेद की, जो क्या है? चौथा भेद संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण। सर्वनाम का भी यहाँ पे प्रयोग होगा। जैसे जिन सर्वनामों का प्रयोग संज्ञा के साथ उसके विशेषण के रूप में होता है, यानी संज्ञा के साथ हो रहा है विशेषण के रूप में सर्वनामों का प्रयोग, उन्हें ही संकेतवाचक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। यानी ये है तो सर्वनाम ही, लेकिन गुण के रूप में परिलक्षित हो रहे हैं। जैसे उस घर में चोर है, घर कौन सा? उस घर, है ना, उस घर में चोर है। तो उस है तो एक सर्वनाम, लेकिन यहाँ पे विशेषता बता रहा है कि ये वही घर है जिसमें चोरी हुई है, या ये वही घर है जिसमें चोर है, तो उस घर में चोर है। तो यहाँ पे ये जो शब्द है उस घर, उस, ये क्या हो जाएगा? सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा या संकेतवाचक विशेषण, संकेत कर रहा है, है ना। इसके बाद में जैसे लिखा है यह पुस्तक इधर रख दो। अब पुस्तक इधर रखने की बात हो रही, लेकिन कौन सी? यह पुस्तक। तो यह क्या है? यह एक सर्वनाम ही तो है, लेकिन शब्द संकेतिक है, उस पुस्तक की बात हो रही है जिसे इधर रखना है, यह पुस्तक। ऐसे फिर जैसे अगला लिखा है इस डिब्बे में दस किलो तेल है। अब इस डिब्बे की बात हो रही है, यही डिब्बा है जिसमें कितना तेल है? दस किलो है। तो इस शब्द जो है यहाँ पे वो क्या हो जाएगा? संकेतवाचक या सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा। जैसे लिखा है कोई बच्चा आया था, हम यहाँ पे जो कोई लिखा है कि बच्चा जो आया था वो कोई है, तो ये जो है ये सार्वनामिक विशेषण कहलाएंगे। ठीक है, जैसे कुछ समोसे ठंडे हैं, तो कुछ की बात हो रही है। यह पेन राजेश का है, यानी यह की बात हो रही है। तो यहाँ पे स्पष्ट है कि क्या बताया जा रहा है। अब इन वाक्यों में जो शब्द आए हैं आए, उस, यह, बस, इस, कोई और कुछ सर्वनाम शब्द है, किंतु यहाँ इनका प्रयोग विशेषण के रूप में हुआ है। इन वाक्यों में ये शब्द घर, पुस्तक, डिब्बे, बच्चा, समोसे और पेन शब्दों की विशेषता बता रहे हैं, इसलिए ये सार्वनामिक विशेषण है। एक और बात यहाँ पे बताई है वो है प्रविशेषण। अब ये क्या होता है? तो वो विशेषण शब्द संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की जो विशेषता बताते हैं, बहुत से विशेषण शब्द विशेषणों को की भी विशेषता बताते हैं। अब विशेषण क्या होता है? जो संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताए। लेकिन कुछ शब्द ऐसे हैं जो विशेषताओं की भी विशेषता बताते हैं, उन्हें हम प्रविशेषण कहते हैं। आप कहेंगे इसको थोड़ा और समझाइए। जैसे कि मैंने आपको बताया कि सुंदर फूल है, तो सुंदर क्या हो गया? विशेषण हो गया। लेकिन अब मैं आपसे कह रहा हूं कि बहुत सुंदर फूल है, तो सुंदर की भी विशेषता बता दी कि बहुत सुंदर फूल है, तो बहुत जो हो गया वो प्रविशेषण कहलाएगा। ठीक है, समझ में आया? अब देखिए निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़िए और अंतर समझिए। अंतरों को समझना है। सर्वनाम क्या है? वह जा रहा है। यहाँ पे वह जो है वो सर्वनाम है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन यहाँ पे सार्वनामिक विशेषण हो जाएगा ये वह, जब हम कह देंगे वह लड़का जा रहा है। ये लड़के की विशेषता हो गई कि यही लड़का है जो जा रहा था, वह। तो यहाँ पे ये जो सर्वनाम है ये विशेषण के रूप में प्रयुक्त होगा और इसे हम कहेंगे सार्वनामिक विशेषण। और देखिए जैसे यहाँ पे लिखा है यह आयुष की पुस्तक है, हमने लिख दिया। फिर लिखा है यह पुस्तक आयुष की है।
ठीक है, तो यहाँ पे जो पुस्तक शब्द हो गया, इसकी बात हो रही है। अब ये पुस्तक क्या है, एक संज्ञा है, इसके पहले प्रयुक्त हुआ शब्द यह अभी तक सर्वनाम था, लेकिन अब एक पर्टिकुलर पुस्तक की बात हो रही है, तो यहाँ पे जो यह है वो क्या हो जाएगा, क्या बन जाएगा, हमारा सार्वनामिक विशेषण बन जाएगा। जैसे कोई आया है, ये एक ठीक ठाक वाक्य है, इसमें कोई की बात हो रही है, कोई आया है, लेकिन कह दिया कि कोई आदमी आया है, तो आदमी क्या हो गई यहाँ पे, एक संज्ञा हो गई है। और अब हम उसकी बात कर रहे हैं कि कोई आदमी आया है, तो मतलब कि कोई जो है यहाँ पे वो हो जाएगा हमारा क्या, सार्वनामिक या संकेतवाचक विशेषण। जब हमने विशेषण को समझ लिया, उसकी परिभाषा को समझ लिया, उसके अलग-अलग उदाहरणों को देख लिया और हमने उसके भेद भी समझ लिए हैं, अब हम बात करेंगे विशेषणों की अवस्थाओं के बारे में। विशेषणों की अवस्थाएं, इन पर हमें चर्चा करनी है। तो मैं आगे पढ़ रहा हूँ, आगे बढ़ रहा हूँ, ध्यान दीजिएगा। थोड़ा सा लिखा है, व्यक्ति, वस्तु एवं स्थिति की तुलना, तुलनात्मक व्यवस्था को ही विशेषण की तुलनात्मक अवस्थाएं कहते हैं। कोई भी व्यक्ति है, कोई वस्तु है, किस कोई स्थिति है, उसकी व्यवस्था जो है, जो कि तुलनात्मक है, जब हम उसको उसको कंपेयर करेंगे तो ऐसे समय पे जो विशेषण है उसकी भी तुलनात्मक अवस्थाएं हमें देखनी पड़ती है। उदाहरण से आप और स्पष्ट हो जाएगा। जैसे देखिए लिखा है कि आयुष अच्छा लड़का है, प्रणव आयुष से अच्छा लड़का है, राकेश सबसे अच्छा लड़का है। इन तीनों वाक्यों में एक बात समझ में आ रही है कि यहाँ पे तुलना की जा रही है। तो ये तीनों वाक्यों में तीन लड़कों के गुणों की तुलना की गई है। तो तुलना की दृष्टि से ये गुणवाचक विशेषणों की तीन अवस्थाएं हैं। पहली मूल अवस्था, आयुष एक अच्छा लड़का है, ठीक है, यहाँ पे अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ कि किससे कंपैरिजन हो रहा है। फिर दूसरे वाक्य में लिखा है कि प्रणव आयुष से अच्छा लड़का है। अब पहले वाला जिसकी जो मूल अवस्था में था कि अच्छा लड़का है, उससे तुलना कर दी गई, किसकी, प्रणव की। तो ये जो है उत्तरावस्था हो गई, उस, उसके बाद की अवस्था हो गई। लेकिन फिर लिखा है राकेश सबसे अच्छा लड़का है। अब यहाँ पे सर्वश्रेष्ठ की बात हो गई, इससे ज़्यादा श्रेष्ठ कुछ नहीं है, तो ये उत्तमावस्था हो गई। तो मूलावस्था, फिर उत्तरावस्था और फिर उत्तमावस्था, उत्तम अवस्था। ठीक, इनको और अच्छे से समझ लेते हैं। जैसे कि मूलावस्था की बात करते हैं। लिखा है कि इस अवस्था में किसी विशेषण के गुण या दोष की तुलना किसी वस्तु से नहीं की जाती। यह विशेषण की साधारण स्थिति या अवस्था मूल अवस्था कहलाती है। साधारण स्थिति, किसी से तुलना नहीं की गई, बस उसी के बारे में बता दिया। जैसे सुंदर स्त्री गा रही है, अब स्त्री सुंदर है इतना पर्याप्त है, किससे सुंदर है ये नहीं बताया। जयपुर गुलाबी नगर कहलाता है, अंशु प्रतिभावान छात्रा है, रिया कुशल नर्तकी है। यहाँ पे स्पष्ट है कि ये जो है ये मूलावस्था विशेषण के अंतर्गत आएंगे शब्द। लेकिन अब उत्तरावस्था, इसके बाद अगर थोड़ी तुलना हो जाए, जैसे गीता मीना से अधिक सुंदर है, यहाँ पे दो लोगों की तुलना हो गई। राजेश अमित से कमजोर है, यहाँ पे दो लोगों की तुलना हो गई। तो ध्यान रखिए कि जब दो व्यक्तियों की, दो वस्तुओं की या दो स्थानों की तुलना होती है, कंपेयर किया जाता है उन्हें, तुलनात्मक अध्ययन किया जाता है, तब ऐसे समय पे किसी गुण की तुलना के द्वारा एक की कमी और दूसरे की अधिकता का बोध होता है। ये पता चलता है कि ये इससे कम है और ये इससे ज़्यादा है, तो उस अवस्था को हम उत्तरावस्था कहते हैं, जिसमें हमें पता चल रहा है कि एक से अधिक दूसरा जो है उसमें ये गुण विद्यमान है जिसकी बात हो रही है। जैसे राजेश अमित से कमज़ोर है, इसका मतलब है कि अमित जो है, अमित जो है वो राजेश से ताकतवर हो गया है ना, शक्तिशाली हो गया। तो यहाँ पे पता चला। तो उत्तरावस्था में तुलना करने के लिए से शब्द का, की श, की अपेक्षा, की तुलना में, के मुकाबले, इन वाचक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। ठीक, ये बात आप ध्यान रखेंगे। फिर आती है उत्तम अवस्था। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, दो लोगों की तुलना नहीं हो रही है, दो से ज्यादा की, दो की या दो से ज्यादा की। किसी एक को सबसे कम बता देंगे और एक को सबसे ज्यादा श्रेष्ठ बता देंगे, अधिकतम, उसे उत्तम अवस्था कहेंगे। जैसे सीता सबसे अधिक सुंदर है, क्रिकेट मेरा सबसे प्रिय खेल है, नेहा सब बहनों में समझदार है, कवियों में श्रेष्ठतम सूरदास है। तो यहाँ पे समझ में आता है हमें कि यहाँ पे जो बात हो रही है वो उस विशेषण की बात हो रही है जिसमें, जिसको जो कि सर्व सबसे अधिक के बारे में हमें बता रहे हैं कि ये सबसे ज़्यादा जो है सुंदर है, सबसे अधिक प्रिय है, सबसे श्रेष्ठतम है, ऐसा। तो अगर कोई आपसे कहे कि उत्तमावस्था जो होती है विशेषणों में उसके बारे में बताइए, तो आप क्या कहेंगे कि जब दो या दो से अधिक वस्तुओं की तुलना करके किसी एक को सबसे न्यून या अधिक श्रेष्ठ बताया जाता है तो वही अवस्था उत्तम अवस्था कहलाती है। अब हम बात करेंगे विशेषण की अवस्था के रूप के बारे में। जैसे सबसे पहले समझिएगा, ये जो है दो प्रकार के हैं, एक है अधिक या सबसे का प्रयोग करने वाला और दूसरा है संस्कृत के शब्दों तत्सम के साथ तर या तम का प्रत्यय लगाकर। सबका उदाहरण देखेंगे तो सब स्पष्ट हो जाएगा। जैसे सबसे पहले है मूलावस्था, फिर है उत्तरावस्था, फिर है उत्तमावस्था। किसमें? पहले वाले में जिसकी हम बात कर रहे हैं, अधिक या सबसे अधिक वाला। ठीक, अब देखिए लिखा है कंजूस, ये मूलावस्था है। फिर लिखा अधिक कंजूस, ये उत्तरावस्था आ गई, दो लोगों की तुलना हो जाएगी यहाँ पे, उससे अधिक कंजूस है। फिर उत्तम अवस्था यानी सभी से कंजूस है। ठीक है, जैसे उदाहरण के लिए लिखा है कि राजेश कंजूस है, दूसरे वाक्य में लिख दी, ये मूलावस्था हो गई, राजेश कंजूस है। उत्तरावस्था में क्या लिखेंगे? राजेश सुनीता से अधिक कंजूस है।
फिर उत्तम अवस्था में क्या हो जाएगा? राजेश सबसे अधिक कंजूस है, तो ये जो है उत्तम अवस्था हो जाएगी। फिर अगला शब्द है जैसे ईर्ष्यालु, तो ईर्ष्यालु में क्या क्या होगा? रवि एक ईर्ष्यालु लड़का है। फिर अगले में क्या हो जाएगा? अतुल रवि से अधिक ईर्ष्यालु लड़का है। इसके बाद हो जाएगा रवि सबसे ज्यादा ईर्ष्यालु लड़का है, सबसे ईर्ष्यालु। ठीक इस तरह से ये उत्तम अवस्था हो जाएगी। वीर है ना, वह एक वीर पुरुष है। फिर उत्तरावस्था में क्या हो जाएगा? वह उससे अधिक वीर है, और सबसे वीर, वह सबसे वीर है, ऐसा। फिर लिखा है कायर, है ना, तो यहाँ पे कुछ भी आ सकता है। जैसे आप लिख सकते हैं कि रोहन कायर बालक है। फिर लिख सकते हैं कि रोहन स्मिता से अधिक कायर है। फिर लिखेंगे रोहन सबसे कायर है। इस तरह से। दानी है ना, कर्ण दानी पुरुष है। इसके बाद लिखेंगे कर्ण अर्जुन से अधिक दानी है। फिर लिख सकते हैं कि कर्ण सबसे दानी पुरुष है। इस तरह से। ठीक। फिर जो दूसरा प्रकार था जिसमें बताया था कि तत्सम शब्द जो है संस्कृत से लिए गए उनमें तर और तम लगाकर, तत्सम का मतलब हम देख चुके हैं, है ना, तत्सम तद्भव हमने शब्द पढ़े हैं जिसमें जैसा एज इट इज़ हमें शब्द को लेना होता है, है ना, जैसे हैं वैसे ही हमने ले लिया है तो वो तत्सम कहलाते हैं, और जिनमें परिवर्तन करके लिया है किसी अन्यत्र भाषा से वो तद्भव कहलाते हैं, है ना। ठीक है, तो तत्सम शब्द जो है इनके इनमें प्रत्यय लग जाएगा तर और तम। जैसे तीव्र, ये मूलावस्था होगी, है ना, कि उसका वाहन तीव्र है। ठीक, फिर लिखा है उसका वाहन रवि से अधिक तीव्रतर है, रवि के वाहन से अधिक तीव्रतर है, ये उत्तरावस्था हुई, यहाँ पे तर लग गया, है ना, और फिर उत्तमावस्था में तर हटा के तम लग जाएगा, उसका वाहन तीव्रतम है यानी सबसे अधिक है, तो ऐसा है ना। जैसे न्यून शब्द है तो उत्तरावस्था में न्यूनतर हो जाएगा और उत्तम अवस्था में न्यूनतम हो जाएगा। मूल अवस्था में लघु है अगर कोई चीज़ है ना, है ना, जैसे कि मेरे पास में लघु व, मतलब मेरा आकार लघु है ऐसा, फिर आगे लिख दिया कि मेरा आकार उसकी अपेक्षा लघुत्तर है, और फिर क्या कि मेरा आकार लघुत्तम है यानी सभी से छोटा। ठीक इस तरह से। मधुर मधुरतर मधुरतम, प्रिय प्रियतर प्रियतम, कठोर कठोरतर कठोरतम, उच्च उच्चतर और उच्चतम। इस तरह से मूलावस्था, उत्तरावस्था और उत्तमावस्था के शब्दों में, तत्सम शब्दों में तर और तम लगा करके परिवर्तन अवस्था को हम देख सकते हैं, रूपों को। ठीक, अब बात करते हैं विशेषण शब्दों की रचना के बारे में। ध्यान दीजिएगा, कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो जो अपने मूल रूप में रहते हैं तभी विशेषण होते हैं। जैसे कि अच्छा, ये मूल शब्द है और ये विशेषण है। बुरा, ये मूल शब्द है, विशेषण है।
किसी को अच्छा कहना, किसी को बुरा कहना, उसके गुण दोष को प्रकट करना है, है ना। तो ये विशेषण ही तो है। ऊंचा, मोटा, पतला, सुंदर, ये सभी मूल शब्द हैं जो कि विशेषण है। लेकिन कुछ विशेषण ऐसी हैं जो संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और अव्यय शब्दों से बनाए जाते हैं। आइए बना के देखते हैं। जैसे संज्ञा शब्दों से विशेषण की रचना, हमने ई प्रत्यय लगाना है। संज्ञा है क्या? रोग। रोग कोई विशेषण नहीं है, लेकिन इसमें जब हम ई लगा देंगे तो हो जाएगा रोगी। आप जानते हैं कि रोगी जो है वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे विशेषण हो जाएगा। ठीक, उस व्यक्ति के बारे में बता रहे हैं जो रोगी है, है ना, उस इंसान के बारे में, मनुष्य के बारे में, तो इसलिए वो विशेषण हो गया। जैसे कि पाप एक संज्ञा है, ये विशेषण नहीं है, लेकिन इसमें ई प्रत्यय लगा दिया, बड़ी ई, तो हो गया पापी। पापी एक विशेषण है। ज्ञान संज्ञा है, लेकिन जब इसमें ई लगा देंगे तो ज्ञानी है, ये क्या हो गया? विशेषण हो गया, है ना। रावण एक ज्ञानी पुरुष था, तो ज्ञानी का मतलब क्या है कि वहां पे उसकी विशेषता बताई जा रही है। प्रेम क्या है? एक संज्ञा है, लेकिन जब इसमें ई लगा देंगे तो प्रेमी हो गया, तो ये यहाँ पे विशेषण हो गया। ठीक वैसे ही जैसे कि अनुभव संज्ञा है और अनुभवी विशेषण हो जाएगा। शहर संज्ञा है और शहरी विशेषण। सुख संज्ञा है, सुखी विशेषण है। दुख संज्ञा है और दुखी विशेषण है। तो इन शब्दों में हमने देखा कि किस तरह से ये एक संज्ञा शब्द थे जो कि अपने मूल रूप में थे, और इनमें हमने ई प्रत्यय लगा करके इन्हें किस तरह से विशेषणों में बदल दिया। ठीक, अब हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इक प्रत्यय लगाने की। अब देखिए इसमें क्या है, जैसे एक शब्द है अनीति, ये क्या है? अनीति संज्ञा है। अब हमने इसमें इक लगा दिया तो क्या हो जाएगा? अनैतिक। तो ये जो अनैतिक है वह कार्य अनैतिक है जो उसने किया, तो ये जो अनैतिक है ये विशेषण हो गया। ठीक वैसे ही जैसे कि दिन एक संज्ञा है और उसमें हमने एक लगा दिया तो ये हो जाएगा दैनिक। तो यहाँ पे जो दैनिक है वो क्या हो गया? एक विशेषण हो गया। ठीक है, ऐसे ही कुछ शब्द और दिए हैं जिनमें एक प्रत्यय लगाया है। जैसे देखिए अणु जो कि एक संज्ञा है, उसमें एक लगा देंगे तो बन जाएगा वह शब्द आणविक। जो आणविक शब्द है वो विशेषण है। ठीक बात है ना। जैसे समाज सामाजिक, अर्थ आर्थिक, धर्म धार्मिक, उद्योग औद्योगिक, अध्यात्म आध्यात्मिक। ठीक है, यह अध्यात्म की बात है। तो जो अध्यात्म है यहाँ पर इस वाक्य में क्या है? संज्ञा है। लेकिन अब मैं बात कर रहा हूँ स्वामी विवेकानंद आध्यात्मिक पुरुष थे, तो जो आध्यात्मिक है यहाँ पे स्वामी विवेकानंद की विशेषता को प्रकट करने वाला विशेषण बन गया। ठीक है ना। जैसे शब्द शाब्दिक, संस्कृति और सांस्कृतिक। तो यहाँ पे जो सांस्कृतिक है वो क्या है? वो विशेषण है। स्पष्ट है। अब हम आगे बढ़ते हैं और ए प्रत्यय की बात करते हैं, जैसे कि राष्ट्र शब्द है। अब आप देखिए राष्ट्र क्या है? एक संज्ञा है ना। यह मेरा राष्ट्र है, यहाँ पर राष्ट्र एक संज्ञा है, विशेषण तो नहीं है। लेकिन अब मैं कह रहा हूं राष्ट्रीय, यह घटना राष्ट्रीय है, तो जो राष्ट्रीय है वो क्या हो गया यहाँ पे? विशेषण हो गया। ठीक वैसे ही जैसे नाटक और नाटकीय, भारत और भारतीय, संपादक संपादकीय, पर्वत पर्वतीय, क्षेत्र क्षेत्रीय, स्मरण स्मरणीय, दर्शन दर्शनीय। तो यहाँ पे हमने ईय प्रत्यय लगाकर ये जाना कि किस तरह से जो संज्ञा है वो सर्वनाम में बदल सकती है। ठीक है, इसके बाद में इत की बात करते हैं। इसमें देखिए क्या हो रहा है, पीड़ा एक शब्द है, पीड़ित, यहाँ पे ये जो पीड़ित है ये एक विशेषण हो गया, किसी एक व्यक्ति की बात होगी, है ना। वह पीड़ा से ग्रसित है, तो यहाँ पे जो पीड़ा है ये संज्ञा है, लेकिन वह पीड़ित है, तो पीड़ित मतलब उस व्यक्ति के बारे में बात हो रही है, विशेषण यहाँ पे बताया जा रहा है कि वो पीड़ित है। फल, फल क्या है? संज्ञा है ना, लेकिन फलित होगा, तो फलित का मतलब क्या हो गया, यहाँ पे एक विशेषण हो गया, है ना। इस कर्म से हार फलित होगी, तो जो फलित है वो विशेषण है। सम्मान सम्मानित, सुरभि सुरभित, अपमान अपमानित, पुष्प पुष्पित, ये जो इत है, ध्यान देने वाली बात है, ये क्या है? एक प्रत्यय है। ठीक बात है। जैसे लिखा है आ, तो संज्ञा है भटक और आ लगा दिया तो हो गया भटका। यहाँ पे जो भटका है वह क्या हो जाएगा? ये विशेषण हो जाएगा। भूख भूखा, प्यार प्यारा, प्यास प्यासा। स्पष्ट है ना। अब देखिए कुछ और प्रत्ययों के भी उदाहरण हैं। ये सब वैरायटी ऑफ एग्जाम्पल्स हैं। अलग-अलग तरह के उदाहरण देखने से स्थिति और ज़्यादा स्पष्ट हो जाती है हमारे जहन में, हमारी मनस्थिति में। देखिए जैसे एला, ये हमने प्रत्यय लगाया, विष विषैला, वन वनैला। मति लगाएंगे तो बुद्धि बुद्धिमान, श्री श्रीमती, या बुद्धि यहाँ पे बुद्धिमान हो गया, ये बुद्धिमती हो जाएगा। ठीक है, तो ये आप देख रहे हैं ना कि संज्ञा है बुद्धि, लेकिन जैसे ही बुद्धिमती हो गया वो विशेषण का काम करेगा। फिर श्री है, ठीक है, श्रीमती लगा दिया हमने, ये विशेषण की बात हो गई। जिन श्री की बात कर रहे हैं उनकी मति श्रीमती, ठीक ऐसा। आलू प्रत्यय लगाया, जैसे कृपा, तो कृपालु, कृपालु क्या हो गया? एक विशेषण हो गया, कृपा तो संज्ञा है। ठीक वैसे ही जैसे श्रद्धा एक संज्ञा है और श्रद्धालु जो है वो विशेषण हो गया। दया दयालु, शंका शंकालु, झगड़ा झगड़ालू, ईर्ष्या ईर्ष्यालु। अगर इम प्रत्यय लगाने की बात करें तो अंत अंतिम, स्वर्ण स्वर्णिम, रक्त रक्तिम, ये सब क्या है? ये सब प्रत्यय लगा करके बनाए गए शब्द हैं जो हमें बता रहे हैं कि पहले कैसे मूल शब्द था और फिर हमने ये प्रत्यय लगा दिया तो वो विशेषण बन गया। ईला अगर प्रत्यय लगाएंगे तो क्या विशेषण बनेगा? देखते हैं। चमक शब्द था, संज्ञा है, इसमें ईला लगा दिया, चमकीला हो गया, विशेषण बन गया। भड़क भड़कीला, रंग रंगीला, गर्व गर्वीला।
ऐरा, ऐरा लगाया चाचा में, चचेरा, मामा, ममेरा, फूफा, फुफेरा, सांप, सपेरा। स्पष्ट है। इसके बाद में जैसे लिखा है वाला, वाला प्रत्यय लगाएंगे। पान, पान एक संज्ञा है, लेकिन पान वाला विशेषण हो गया। सब्जी संज्ञा है, सब्जी वाला विशेषण हो गया। दूध संज्ञा है, दूध वाला विशेषण हो गया। फल संज्ञा है, फल वाला विशेषण हो गया। वान, वान प्रत्यय लगाएंगे तो दया शब्द में दया क्या है? संज्ञा है, लेकिन दयावान, वह पुरुष बहुत ही दयावान है, तो ये जो दयावान है क्या हो गई? विशेषता हो गई। बल, बल एक संज्ञा है, लेकिन बलवान, मेरा दोस्त बहुत बलवान है, तो जो बलवान है वो क्या है? विशेषण है। मूल्य, मूल्यवान, धन, धनवान। वती प्रत्यय लगा देंगे तो गुण है गुणवती, पुत्र पुत्रवती, बल बलवती, शील शीलवती। इन सभी शब्दों में पहले वाला शब्द जैसे गुण, पुत्र, बल, शील संज्ञा है, और बाद में जब वती लगा दिया जैसे कि गुणवती, बलवती, पुत्रवती, शीलावती, शीलवती, तो ये सब क्या हो गए? विशेषण हो गए। ठीक है ना। मान, अब इसमें क्या बताया है कि बुद्धि है, इसमें मान प्रत्यय लगा दिया तो बुद्धिमान हो गया। बुद्धिमान एक विशेषण है, जबकि बुद्धि संज्ञा है। गति संज्ञा है, गतिमान विशेषण है। कीर्ति क्या है? संज्ञा है, लेकिन कीर्तिमान क्या है? विशेषण है। शक्ति संज्ञा है, शक्तिमान विशेषण है। ठीक, अब देखिए सर्वनाम शब्दों से विशेषण बनाना, ये तो संज्ञा से अभी बनाया, अगर सर्वनाम से बनाना है तो कैसे? जैसे कि सर्वनाम है यह, अब विशेषण कैसा इसमें, जैसे कि ऐसा, ठीक है, ये इसमें विशेषण हो गया। सर्वनाम है वह, तो विशेषण क्या हो जाएगा? वैसा। सर्वनाम अगर जो है तो इसके लिए जो विशेषण प्रयोग में लाया जाएगा वो हो जाएगा जैसा। जो उसने किया, तो जो उसने किया मतलब यहाँ पे जो जो है वो सर्वनाम है, लेकिन जैसा उसने किया, जैसा उसने किया, तो जैसा यहाँ पे क्या हो जाएगा? विशेषण हो जाएगा। कौन के लिए विशेषण कैसा प्रयोग में आएगा? अगर सर्वनाम मैं है तो विशेषण में हो जाएगा मुझसा, सर्वनाम में अगर आप हैं तो विशेषण में हो जाएगा आप सा। ये हमने सा जोड़ा। ठीक, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। अब जैसे क्रिया शब्द है, इनसे अगर विशेषण बनाना हो तो कैसे बनाएंगे? जैसे कि बेचना, बेचना क्या है? क्रिया है, बेचने की बात हो रही है, लेकिन विशेषण कब हो जाएगा? जैसे कि यह वस्तु बिकाऊ है, तो बिकाऊ ये क्या हो गया? ये हो गया विशेषण। ठीक वैसे ही जैसे भागना एक क्रिया है, लेकिन फिर हमने कह दिया कि यह बालक भगोड़ा है, भगोड़ा मतलब, भगोड़ा मतलब विशेषण की बात हो गई। क्रिया है पढ़ना, लेकिन हम कह रहे हैं कि वह लड़की पढ़ाकू है, पढ़ाकू मतलब विशेषण हो गया। दिखना और दिखाऊ दो अलग बातें हैं, जहां पे दिखना क्रिया है और विशेषण है दिखाऊ।
घूमना एक क्रिया है, लेकिन विशेषण हो जाएगा घुमक्कड़। भूलना क्रिया है, लेकिन भुलक्कड़ होना ये विशेषण है। लड़ना क्रिया हो जाएगी, लेकिन लड़ाकू, यह विमान लड़ाकू है, यानी विशेषण की बात हो रही है। टिकना और टिकाऊ, इन दोनों में फ़र्क है। क्या फ़र्क है? टिकना क्रिया है और टिकाऊ विशेषण है। तैरना क्रिया है, तैराक होना ये विशेषण की बात हो गई। अगर अव्यय से विशेषण बनाएंगे तो जैसे ऊपर, ठीक, विशेषण क्या हो जाएगा? ऊपरी। बाहर क्या है? अव्यय है। बाहरी क्या है? विशेषण है। पीछे, पिछला, सतह, सतही, आगे, अगला, भीतर, भीतरी, ये सब अव्यय और उससे बनने वाले विशेषण हैं। अगर उपसर्ग से विशेषण की रचना की जाए तो नी, डर, निडर, निह, बल, निर्बल, ला इलाज, ला इलाज, सुगंध, सुगंध, बेईमान यानी बेईमान, निरोग यानी निरोग। इससे स्पष्ट है कि उपसर्ग से भी हम विशेषण की रचना कर सकते हैं। इस अध्याय में कुछ स्मरणीय तथ्य दो इतने ही हैं कि संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं और विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है उसे विशेष्य कहते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको यह पूरा अध्याय बहुत अच्छे से समझ में आया होगा, पूरा वीडियो बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं आप, है ना। और एक प्रश्न जो है मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ वो ये है कि आप मुझे बताइएगा कि विशेष्य और विशेषण में क्या अंतर है। यदि संभव हो सके तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोनों में क्या फ़र्क है। और हमारी मुलाकात जल्द ही होगी अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए अध्याय के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।